चावल में अग्नौकरण हेतु अर्थात अग्नि में आहुति देने हेतु लिए गए चावल का शेष भाग, तिलोदक, काले तिल, दही, शहद एवं घी, ये सर्व पदार्थ मिलाएं। चार बड़े Pind एवं अन्य आवश्यक छोटे Pind बनाएं। बड़े Pind बिल्व फल के आकार के हों। तिलोदक से स्थान पवित्र कर उस पर दर्भ फैलाएं। इस दर्भ का शुद्धिकरण करें। प्रत्येक Pind रखते हुए कर्ता कहता है,
काश्यपगोत्राय रुद्ररूपाय अयं पिण्डो गयास्थो दत्तो न मम गयायां दत्तमस्तु तेभ्यश्च। अस्मत्।
अमुक गोत्र के वसु स्वरूप अथवा रुद्र स्वरूप अथवा आदित्य स्वरूप के अपने अमुक नाम के अमुक परिजन के लिए मैं Pind देता हूँ। ऐसा मानता हूँ कि यह Pind मैं गया जी में दे रहा हूँ, यह मेरी Shraddha है।
गयायां दत्तमस्तु तेभ्यश्च।
जिनके बारे में निश्चित जानकारी है उनके लिए Pind देने के पश्चात धर्म Pind देते हैं।
पिण्डो मया दत्तो यक्षय्य उपतिष्ठतु। पत्रवने घोरे कुंभिपाके च ये गताः।
असी पत्रवन व कुंभीपाक नरक में रह रहे पितर एवं जिनके कुल का क्षय हो गया है उन्हें एवं अन्यों को यह धर्मपिंड दिया जाता है।
धर्मपिण्डो मया दत्तो यक्षय्य उपतिष्ठतु।
घी एवं जला हुआ दर्भ मिलाकर काजल बनाया जाता है। Pind स्वरूपी पितरों के लिए काजल, ऊन का धागा, फूल, तुलसी, मका, धूप, दीप द्वारा उपचार किए जाते हैं। Pind स्वरूपी पितरों को नैवेद्य अर्पण किया जाता है। पीने के लिए हाथ और मुंह धोने के लिए पानी एवं मुख शुद्धि हेतु पान अर्पण किया जाता है। अब कर्ता खड़े होकर यव एवं काले तिल अर्पण करता है और कहता है, मेरे पितरों, मेरे कुटुंब को अन्न मिले, शक्ति मिले, सबका उत्कर्ष हो, इसके लिए मैं प्रार्थना करता हूँ। हे पितरों, आपकी कृपा से हमारा कल्याण हो।
उसके पश्चात पितर ब्राह्मणों को तिलोदक एवं देव ब्राह्मणों को यवोदक देकर Pind पर जल छोड़ा जाता है। जिन पितरों की मृत्यु अग्नि में जल जाने से हुई है तथा जिनकी मृत्यु जन्म से पहले ही कोख में हो गई है, उनके लिए बनाए गए विशेष पिंडों पर तिलोदक चढ़ाया जाता है। कर्ता पूछता है, विश्वदेव प्रसन्न हुए क्या? पितर प्रसन्न हुए क्या? सर्वदेव पितर प्रसन्न हो, Shraadh कर्म शास्त्र विहित हो, ऐसा कहते हुए कर्ता नमस्कार करता है। ब्राह्मण कहते हैं, देव व पितरों की कृपा से कर्ता की इच्छा सफल हो। उसके पश्चात कुटुंब के अन्य सदस्य पिंडों को नमस्कार करें। इसके उपरांत कर्ता अयोध्या, मथुरा, गया, काशी, अवंतिका, द्वारका, जगन्नाथपुरी इन सात मोक्षदायक स्थानों का स्मरण करता है और एक बड़े पात्र में वह Pind भरता है। कर्ता विधि समाप्ति पर नमस्कार करता है। सूर्यास्त के पूर्व पिंडों को स्वच्छ जल में विसर्जित करते हैं। घर के बाहर काक बलि के लिए पत्ता परोसा जाता है।
धूरिलौघं संज्ञकान् विश्वान् देवान् स्वाहा
तर्पण विधि में प्रथम विश्वे देवों के लिए तर्पण किया जाता है, उसके पश्चात पितरों के लिए।
वासुदेवशर्माणं काश्यपगोत्रं वसुरूपं
काश्यपगोत्रं वसुरूपं स्वधा नमस्तर्पयामि।
स्वधा नमस्तर्पयामि।
स्वधा नमस्तर्पयामि।
स्वधा नमस्तर्पयामि।
स्वधा नमस्तर्पयामि।
स्वधा नमस्तर्पयामि।
अस्मत।
अस्मत्।
कर्ता कहता है, अमुक गोत्र के वसु स्वरूप के अथवा रुद्र स्वरूप के अथवा आदित्य स्वरूप के अमुक नाम के मेरे अमुक परिजनों को जल देता हूँ, जल देता हूँ, जल देता हूँ।
स्वधा नमस्तर्पयामि।
स्वधा नमस्तर्पयामि। देवर्षि पितृमानवाः तृप्यन्तु पितरः सर्वे मातृमाता महादयः अतीतकुलकोटीनां सप्तद्वीपनिवासिनाम् आब्रह्मभुवनाल्लोकादिदमस्तु तिलोदकम्।
एके चास्मत्कुले जाता अपुत्रा गोत्रिणो मृताः।
उसके पश्चात गोत्र के निपुत्रों के लिए वस्त्र के एक कोने को तिलोदक से भिगोकर फिर वस्त्र को निचोड़कर वह पानी छोड़ता है।